आज हम आपको बनाने बताएँगे बहुत ही झटपट से बनने वाली मराठी कढ़ी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनती है ये। तो इसके लिए हमें चाहिए करी पत्ता, मस्टर्ड सीड्स एक टीस्पून और हरी मिर्ची दो से तीन, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमें चाहिए गार्लिक पाँच से छः क्लव्स, अदरक का टुकड़ा एक इंच का। तो इतनी ही चीज़ें इसमें पड़ेंगी, ज़्यादा कुछ नहीं पड़ेगा। तो हमने सबसे पहले लेना है एक टेबलस्पून देसी घी। तो ये ध्यान में रखें कि ये देसी घी में ही बनेगी। अब हमने जो हमारे लहसुन के क्लव्स थे, इसको हमने अच्छे से पीस लेना है। अब हमारा जो घी है वो गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे मस्टर्ड सीड्स एक टीस्पून। मस्टर्ड सीड्स जब अच्छे से पक जाएं तो फिर हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन। अदरक जो था वो हमने ग्रेट कर लिया और जो लहसुन था उसको हमने पीस लिया। तो हम ये दोनों चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसको अच्छे से पका लेंगे और हम डाल देंगे हरी मिर्ची जो हमने लंबी लंबी काटी है। तो तीन हरी मिर्ची डाल दी है हमने। उतनी देर हरी मिर्ची पक रही है, हम जो दही है हमारा 500 ग्राम दही लिया है, इसको अच्छे से बीट कर लेंगे और इसमें हम एक टेबलस्पून जो है वो बेसन डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे। अब देखिए मिर्ची पक गई। अब हम इसमें डाल देंगे करी पत्ता। तो हमने 10 से 15 करी पत्ते इसमें डालने हैं। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी करी पत्ता से। अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो आप सूखे हुए करी पत्ता भी इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें बाकी मसाले डाल देंगे। तो सबसे पहले हम डाल देंगे हल्दी, एक चम्मच, छोटा चम्मच, वन टीस्पून हल्दी डाल दी हमने। फिर हम इसमें डाल देंगे एक ही चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। इनको अच्छे से भून लेंगे मसालों को। तो जब मसाले अच्छे से भुन गए, हम इसमें डाल देंगे जो दही हमने बेसन डाल के फेंटा था उसको ऐड कर देंगे। और जितना दही है, 500 ग्राम हमने दही लिया है तो 500 ml हम इसमें पानी डाल देंगे। अब हम इसको लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि फर्स्ट बॉयल कढ़ी में आएगा।
नहीं तो कढ़ी फट जाएगी, इसलिए इसको चलाना ज़रूरी है। अब देखिए फ़र्स्ट बॉयल इसमें आ गया। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। तो जैसे मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है, अब हम डाल देंगे दो चम्मच चीनी के, शुगर के, और हरा धनिया डाल देंगे। और इसको अच्छे से थोड़ी देर हम पकाएँगे दस से पंद्रह मिनट। और लीजिए हमारी कढ़ी तैयार है। अब हम इसको बॉइल्ड राइस या नमकीन चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं और बहुत ही यूनिक सा इसका टेस्ट है। मुझे उम्मीद है आप ज़रूर इसको ट्राई करेंगे। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपको कैसे लग रहे हैं।